नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। माता रानी की कृपा सदैव आप लोग पे बना रहे। आप लोग कमेंट बॉक्स में माता रानी के नाम पे जय माता दी जरूर लिखिएगा दोस्तों, और एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी कि अष्टमी पूजन में जब हम माता रानी को खोइचा भरते हैं तो किन बातों को हमें ध्यान रखना होता है, कौन सी ऐसी गलती नहीं करनी होती है जिसके कारण हमारे घर से लक्ष्मी रुष्ट होकर के चली जाती हैं और घर में हमेशा के लिए कंगाली आ जाती है। तो दोस्तों देखिए, जब खोइचा भरिएगा ना तो आपको सबसे पहले ध्यान रखना होगा कि किन किन सामानों को आपको लेना है। सबसे पहले देखिए, यहाँ पे मैं एक थाली तैयार करी हूँ। इस थाली में बतासा है, फूल है, चूड़ी है और यहाँ पे देखिए ये है दुर्वा, जिसे दूब भी बोलते हैं सरल भाषा में। आराम से आपको कहीं पर भी मिल जाएगा। ये एक घास होता है जो कि गणपति बप्पा पे चढ़ता है, वही है दुर्वा दूब। इसके बाद कच्चा चावल आपको लेना है। आप पक्का चावल बिल्कुल भी मत लीजिएगा, कच्चा चावल ही लीजिएगा, जो अरवा चावल बोलते हैं। और ये है सिंदूर। सिंदूर आप लाल या पीला कोई सा भी कलर के ले सकते हैं, दो ही कलर के सिंदूर होता है। उसके बाद चूड़ी, चूड़ी आप लाल ले सकते हैं, हरा ले सकते हैं, यानी कि आप ब्लैक कलर के चूड़ी छोड़ के और वाइट कलर के चूड़ी छोड़ करके किसी भी कलर के चूड़ी ले सकते हैं। बिंदी ले लीजिएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे मैं आपको नज़दीक से दिखा देती हूँ। ये है दो लौंग और एक इलायची, ये ज़रूर ले लीजिएगा क्योंकि माता रानी को प्रसन्न करने के लिए लौंग और इलायची ज़रूर हमें लेना है खोइचा में भरने के लिए। हल्दी आपको गांठ वाला अगर मिल जाए तो बहुत अच्छा बात है, ले लीजिएगा, लेकिन आजकल शहर में नहीं मिल पाता है, जिसके कारण यहाँ पे मैं पाउडर वाली हल्दी ले ली हूँ। और देखिए दक्षिणा ले लीजिएगा, अगर आपके पास ज़्यादा दक्षिणा हो तो ज़्यादा ले लीजिएगा, जितना आप सक्षम हो उतना ले लीजिएगा, ग्यारह रुपये, इक्कीस रुपये, इक्यावन रुपया। उसके बाद यहाँ पे देखिए ये है माता रानी को खोइचा भरने के लिए कपड़ा, तो आप गुलाबी या लाल या पीला, तीन कलर में से कोई सा भी कलर के कपड़ा ले सकते हैं। उसके अलावा और कोई सा भी कपड़ा मत लीजिएगा, क्योंकि जब लेना ही है तो यही तीनों कलर का कपड़ा लीजिएगा दोस्तों। और कपड़ा नया होना चाहिए, पुराना नहीं होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे मैं आपको खोइचा भर के दिखाती हूँ कि कैसे भरना है। माता रानी को प्रसन्न करने के लिए खोइचा भरना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए खोइचा हम क्यों भरते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगी। आपको तो पता होगा कि जब हमारे यहाँ कोई बेटी बहू आती हैं और जब वापस जाती हैं तो उन्हें हमें खोइचा भरना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, जिससे कि हमारे घर में धन धान बना रहे।
हमेशा, और जो बेटी जाती है उसके घर भी धन धान हमेशा भरा रहे, इसलिए खोइचा भरा जाता है दोस्तों। तो सबसे पहले देखिए खोइचा में आपको सबसे पहले क्या देना है, चावल देना है, जिसे हम अक्षत भी बोलते हैं। तो खोइचा आपको ध्यान रखना है कैसे देना है। देखिए मैं आपको एकदम अच्छे से बताती हूँ कि कैसे देना है। इस तरीके से आपको उठाना है चावल और आपको एक बार में नहीं देना है, पांच बार में देना है। तो अंजुरी से आपको उठाना है, जैसे बोलते हैं ना अंजुरी, अंजुरी से उठा करके इस तरीके से रखना है। इस तरीके से आपको पांच बार रखना है। तो देखिए अगर आप घर में देते हैं जैसे कोई बेटी बहू को, तो उनके आंचल में देना है, नीचे ऐसे रख के नहीं देना है। तो यहाँ पे हम पांच बार इस तरीके से रख लेंगे और नीचे फर्श साफ होना चाहिए, जहाँ पे भी आप रखिएगा, कहीं गंदे संदे फर्श पे मत रखिएगा कपड़ा को, धुला पोछा होना चाहिए फर्श। तो इस तरीके से पांच बार देखिए यहाँ पे मैं अंजुरी भर करके खोइचा को भर दी हूँ। उसके बाद सबसे पहले आपको क्या देना है, सिंदूर देना है, क्योंकि सुहागिन का जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है सिंदूर है। उसके बाद फूल दीजिएगा, फूल आपको ले लेना है, कोई सा भी फूल ले लीजिएगा। उसके बाद मीठा बतासा ले लीजिएगा। इसके अलावा आप कोई सा भी मिठाई, ड्राई फ्रूट वगैरह, फल कुछ भी ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पे बतासा माता रानी को सबसे ज़्यादा पसंदीदा है, इसलिए ले ली हूँ। बिंदी ले लीजिएगा। उसके अलावा यहाँ पे देखिए ये है चूड़ी, चूड़ी रख लीजिएगा, इस तरीके से रखिएगा। और आपको ना एक बार में चावल उड़ेर करके नहीं डालना है, आपको मैं जैसे बताई हूँ वैसे ही करना है, चाहे आप माता रानी के खोइचा भरिए या किसी भी बेटी बहू के भरिए। उसके अलावा देखिए ये है हल्दी पाउडर। तो हल्दी पाउडर ऐसे ही हमें नहीं डाल देना है, नहीं तो चावल जो है ना थोड़ा वो हो जाएगा, कोई नहीं खा पाएगा ना सही से। तो इसलिए जब आप जब भी लीजिएगा पाउडर वाला हल्दी, तो आपको क्या करना है कि कागज़ में इसे ना फोल्ड करके दे देना है, क्योंकि ये खोइचा जब आप माता रानी पे चढ़ाइएगा, अगर मान लीजिए घर पे आप चढ़ाते हैं तो भी आपको जाकर के ब्राह्मण को देना होगा या फिर ब्राह्मण के अलावा कोई भी कुमारी कन्या को देना होगा। और अगर आप ये खोइचा को जाकर के दुर्गा मंदिर में चढ़ाते हैं, जहाँ पे प्राण प्रतिष्ठा मंदिर है वहाँ चढ़ाते हैं, तो वहीं छोड़ दीजिएगा। देखिए दुर्वा रख दी हूँ। उसके अलावा ये है दो लौंग और एक इलायची, इसे भी हम रख देंगे इसी में, चावल में, मतलब कि खोइचा में। उसके बाद सबसे लास्ट में यहाँ पे दे दीजिएगा दान दक्षिणा, जो भी आपका श्रद्धा हो उतना दे दीजिएगा, अपने श्रद्धा से बढ़ के और कुछ नहीं होता है। अब इस खोइचे को आपको क्या करना है, ऐसे ही नहीं दे देना है, यहीं से आपको लक्ष्मी का वास होता है और यहीं से आपके लक्ष्मी जा भी सकती हैं। तो आपको तो मैं बता दी कि अंजुरी भर के इस तरीके से आपको चावल देना है। उसके अलावा आपको ना ही तो चुटकी से देना है और ना ही थाली उड़ेर करके देना है, अंजुरी भर के ही देना है। शादी ब्याह में भी आप लोग देख रहे होंगे ना, अंजुरी भर आता है तो वैसे ही देना है। माता रानी भी हमारे लक्ष्मी जो है ना, जैसे हमारे घर में लक्ष्मी आती हैं बहू बेटी, उसी तरीके से माता रानी भी हमारे घर में आई है नौ दिन के लिए। तो जब माता रानी जाने लगती है तब ये खोइचा भराता है। तो देखिए यहाँ पे चूड़ी था, जो भी मेरे श्रद्धा था वो सब हम ले लिए। इसके अलावा और भी आपके श्रद्धा है तो और भी ले सकते हैं। और अगर आपके पास इतना भी श्रद्धा नहीं है तो एक सिंदूर और एक बिंदी और जो दान दक्षिणा में चीज़ें बताई हूँ, चावल और लौंग, इलायची, पैसा, आप पैसा ग्यारह रुपया भी ले सकते हैं और बिंदी, ये सारी चीज़ें भी आप रख सकते हैं अगर ज़्यादा नहीं हो तो। अगर और उसके अलावा आपको देखिए क्या करना है, खोइचा भरने के बाद पांच बार इस तरीके से आपको निकाल लेना है। अपने आंचल में निकाल लीजिएगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे थाली में मैं दिखा रही हूँ, लेकिन आपको अपने आंचल में निकालना है। पांच बार मंदिर जाइएगा तो वहाँ पे आप आंचल में निकाल लीजिएगा। उसके बाद बाद वो जो चावल लेके आइएगा उसे आप अपने जो अन्नपूर्णा माँ के जो ड्रम होगा जहाँ पे चावल होगा वहीं पे रख दीजिएगा, उससे बरकत होगा, आपके घर में लक्ष्मी का वास होगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे आप क्या करिएगा कि जो खोइचा भरे हैं माता रानी को इस तरीके से तिरछा पकड़ करके आप बांध दीजिएगा, दोनों तरफ से बांध दीजिएगा। थाली में रख के मैं आपको दिखाती हूँ अच्छे से। यहाँ पे देखिए इस तरीके से बांधिएगा, एक गांठ इधर से बांध दीजिएगा और एक गांठ इधर से बांध दीजिएगा तो हो जाएगा। ज़्यादा नहीं बांधना है, क्योंकि ये जो है ना दक्षिणा, ये आपको घर में नहीं रखना है, मतलब कि आपको दान देना है। क्योंकि देखिए माता रानी को आप दे दिए हैं तो दान में दे दिए हैं ना, तो घर में रखने से कोई फ़ायदा नहीं है। तो इस तरीके से बांध दिएगा। उसके बाद माता को इस तरीके से स्पर्श करा दीजिएगा, ऐसे करके जहाँ पे भी प्राण प्रतिष्ठा की मंदिर होगा, मूर्ति होगा, वहाँ पे आप ऐसे स्पर्श करवा करके और अपना मनोकामना जो भी होगा बोल दीजिएगा और वहीं पे रख दीजिएगा। रख देने के बाद आपको अगर मंदिर में आप पूजा करने जाते हैं तो वहीं पे आपको छोड़ के आना है, लेके नहीं आना है घर पे। और अगर घर पे आप पूजा पाठ करते हैं, घर में आपके कलश बैठे हुए हैं, तो यहाँ पे क्या करना है कि आपको दसवीं के दिन, नौवीं के दिन भी नहीं उठाना है, ना ही अष्टमी के दिन उठाना है। नवमी के दिन आपको उठा करके कोई भी कुंवारी कन्या को दे देना है, या फिर आप जा कर के ब्राह्मण को दे दीजिएगा, ब्राह्मण की पत्नी को दे दीजिएगा, कोई दोष नहीं लगेगा। लेकिन उसके अलावा और किसी को भी आपको नहीं देना है, ठीक है। इस तरीके से आप माता रानी के खोइचा भरिएगा। दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब।